हैप्पी न्यू ईयर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आपको पता होगा कि कल हैप्पी न्यू ईयर है, तो कल के इस स्पेशल ओकेजन में हम बनाने वाले हैं टेस्टी टेस्टी gulab jamun. Gulab jamun किसको पसंद नहीं होगा, बहुत टेस्टी बनते हैं ये, बहुत ही स्मूथ बनता है, बहुत ही सबको अच्छा लगता है गुलाब जामुन। और अभी 2024 भी आने वाला है, नया साल आने वाला है, तो आप भी अपने घर में कुछ मीठा बना रहे होंगे, तो बाहर से लेके आने से अच्छा है कि घर में ही प्रिपेयर करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो इसे बनाने के लिए मैं सबसे पहले यहाँ पे गुलाब जामुन को कोई भी ब्रांड का एक पैकेट ले लूँगी। मैंने यहाँ पे कोई भी ब्रांड का पैकेट ले लिया, आप भी यहाँ पे कोई भी ब्रांड का पैकेट ले सकते हैं। अब इसके बाद में मैं इसे एक बोल में ट्रांसफ़र करके ले लूँगी। इसे मैं एक बोल में ट्रांसफ़र करके ले लूँगी सभी अच्छे से। मैं इसको अब मैं इसको थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी, इसको फेंट लूँगी अच्छे से, क्योंकि इसके मोटे मोटे पीसेस हैं यहाँ पे थोड़े से अंदर। अब मैं इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डाल डालकर इसको एक मैं सॉफ्ट स्मूथ डो बना के रेडी कर लेती हूँ। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ले लीजिएगा फिर, और इस वीडियो को लाइक भी करके के ले लीजिएगा, और चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करके ले लीजिए। तो मैं इसका एक स्मूथ सा एक डो प्रिपेयर करके ले लेती हूँ। इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डाल डाल कर, एकदम से पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा अपने अंदाजे से अकॉर्डिंग से आप अपने इसमें पानी डाल सकते हैं।
तो अब मैंने यहाँ पे डो बना के रेडी कर लिया है। अब मैं इसे
इसे मिनिमम पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देती हूँ ढककर। तब तक मैं यहाँ पे चाशनी बना लेती हूँ। तो चाशनी बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे दो कटोरी चीनी लूँगी और दो कटोरी इसमें पानी भी डाल दूँगी, मतलब इक्वल इक्वल ही आपको डालना है। अब इसके बाद में मैं इसको चलाते रहूँगी करची से, करची से चलाते रहना है। अगर आप बीच बीच में छोड़ भी देंगे तो क्या हो जाएगा कि जो चाशनी है वो नीचे से लग जाएगा, जिससे क्या हो जाएगा कि जो हमारी चीनी है वो जल जाएगी। अब मैं यहाँ पे जैसे ही चाशनी हमारी बन के आधी रेडी हो जाएगी, मैं इसके अंदर इलायची डाल दूँगी। इलायची डालने से थोड़ा सा इसमें फ्लेवर आ जाता है, थोड़ा सा टेस्ट आता है इलायची का। मैं इसको कूट के इसलिए डाल देती हूँ, कूट के डालना है। और गैस को मैंने यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे रखा है, मीडियम लो फ्लेम पर। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको करछी से कंटिन्यूसली चला रही हूँ। अब जैसे ही हमारे यहाँ पे चाशनी बन के रेडी हो जाएगा, मैं गैस को बंद कर दूँगी। उसके बाद में जो मेरा डो है वो भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद में अब मैं इसके छोटे छोटे गोले बना के रेडी कर लेती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप मोटे भी बना सकते हैं, छोटे भी बना सकते हैं। मैं छोटे छोटे बना रही हूँ जिससे पूरे फैमिली को खाने के लिए आ सकता है। अब मैं इसके गोले बना के रेडी करके ले लेती हूँ। तो मैं आपको बीच बीच में एक दो दिखा भी रही हूँ। ये देख सकते हैं आप साइड में मैंने कितने बना के रेडी कर लिए हैं।
तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी बनते हैं, ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं इसके गोले कैसे बनाती हूँ यहाँ पे।
तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सभी गोले बना के रेडी कर लिए हैं। साइड में मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तेल भी रख दिया था गर्म होने के लिए इस पहले ही जब मैं गोला बनाना प्रिपेयर कर रही थी। अब इसके बाद में मैंने फ्राई करके ले लूँगी। तो मैं फ़र्स्ट बैच यहाँ पे फ्राई कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ जो हमारे गोले हैं वो बिल्कुल भी बीच बीच में से फटा हुआ नहीं रहना चाहिए, वरना बहुत ही ये तेल पकड़ लेता है। इसके बाद में इसके बाद में हम इन्हें तुरंत तेल में छोड़ने के बाद में हमें इनको हिलाना डुलाना नहीं है। ये जैसे ही तेल में डालने के बाद हल्का सा थोड़ा सा ऊपर आ जाएँगे, उसके बाद में आपको इसको हल्के से हिलाना है, वरना ये टूट जाएँगे तेल में। तो अब मैं इसको हल्के हल्के से हिला रही हूँ और मैंने यहाँ पे गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे कर रखा है और इसको अच्छे से मैं फेंट रही हूँ, यहाँ पे हिला रही हूँ अच्छे से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट गोल बने हैं हम हमारे यहाँ पे कहीं पे भी कोई क्रैक्स नहीं है और गोले में कहीं पे भी क्रैक्स नहीं होने चाहिए, इसे जो ये तेल बहुत ज़्यादा पकड़ लेता है अंदर। तो यहाँ पे देख सकते हो गोले भी बहुत परफेक्ट बने हैं। तो मैं यहाँ पे फ़र्स्ट बैच सबसे पहले फ्राई करके ले लेती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने मस्त बने हैं, फूले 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 से। ये देखिए डालते ही फूल रहे हैं, ना ही मैंने इसके अंदर कोई सोडा डाला है, ना ही कोई बेकिंग सोडा, इनो मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला। बस नॉर्मल मैं इसमें पानी मिक्स करके मैंने इसके अंदर इसके गोले बना के रेडी कर लिए थे। पर आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे जैसे इसको तेल में डाला तो ये बिल्कुल एकदम फूल गए, डब्बू फूल गए कितने मस्त तरीके से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। और ये देखिए हमारे यहाँ पे फ़र्स्ट बैच बन के रेडी हो चुका है। इसके बाद मैं इसको गरम गरम ही मैं चाशनी के अंदर डाल दूँगी। चाशनी भी मैंने थोड़ी सी गरम करके ले ली थी इसके अंदर डालने से पहले। उसके बाद में उसके बाद में मैं यहाँ पे इसका सेकेंड बैच भी फ्राई करके ले लेती हूँ। तो बस मैंने इतने ही बनाए थे। तो आप देख सकते हैं अब मैं सेकेंड बैच को भी मैंने फ्राई करके अच्छे से ले लिया है। अब इसके अंदर मैं चाशनी के अंदर मैं इसको डाल देती हूँ और इसको थोड़ा सा मिक्स के अंदर मिक्स कर रही हूँ।
तो मैं इसको अच्छे से चाशनी।
और अब मैं इसको, ये देखिए काफ़ी अच्छे हमारे यहाँ पे गुलाब जामुन बन गए हैं। अब मैं इसको कम से कम एक दो घंटे के लिए छोड़ दूँगी ताकि अच्छे से चाशनी को सोख करके ले ले। तो यहाँ पे देखिए एक दो घंटे मैंने इसको रेस्ट के लिए छोड़ दिया था और आप देख सकते हैं कि गुलाब जामुन कितने फूल गए हैं अच्छे से। चाशनी भी बहुत इसने सोख करके ले लिया है, आप देख सकते हैं। अब चलिए मैं इसको सर्व करके ले लेती हूँ। ये देखिए कितने टेस्टी बनाए हैं, ये बहुत ही टेस्टी बनाई है, आप देख सकते हैं गुलाब जामुन। और अभी न्यू ईयर भी आने वाला है, तो प्लीज़ इस रेसिपी को ट्राई करके देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपकी ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए friends, thanks for watching, bye bye.